नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। पिछले कई दिनों से बिहार की राजनीति में लगातार चर्चाएं nitish kumar पर ही हो रही है कि आखिर nitish kumar का अगला राजनीतिक स्टैंड क्या होने वाला है। क्या nitish kumar फिर से पलटी मारने वाले हैं? क्या nitish kumar फिर से पाला बदलने वाले हैं? इन तमाम चर्चाएं इसलिए ज़्यादा हो रही है क्योंकि nitish kumar पिछले कई दिनों से अपने विधायक, अपने एमएलसी, अपने एमपी के साथ लगातार मीटिंग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री आवास में लगातार गहन चर्चाएं हो रही है कि आगामी राजनीतिक पहलू, आगामी राजनीतिक स्थिति और भविष्य कैसी होगी, क्या होगी 2024 में, कैसे एनडीए को पटकनी देनी है। तमाम बातों को लेकर nitish kumar अपने विधायक और अपने सांसद एमएलसी को विश्वास में ले रहे हैं। लेकिन इसी बीच चर्चाएं भी बहुत कुछ हो रही है। चर्चाएं इस बात की है कि क्या जदयू में टूट हो जाएगी, क्या जदयू को आरजेडी या फिर कांग्रेस या कहें कि सबसे बड़ा जो कि भाजपा, जिस तरीके से अभी कुछ दिन पहले महाराष्ट्र में एनसीपी के साथ टूट की घटना हुई है, क्या भाजपा जदयू के बीच में फूट डालने का काम कर रही है। इन तमाम बातों के बीच में सबसे बड़ा खबर अभी जो निकल कर आया है वो है harivansh narayan singh से। harivansh narayan singh जो अभी Rajya Sabha में उपनेता हैं, जदयू के सांसद हैं, और महागठबंधन में nitish kumar के शामिल होने के बाद भी वो Rajya Sabha के उपसभापति के पद से इस्तीफा नहीं दिए थे। तो आप समझिए कि Rajya Sabha के उपसभापति harivansh narayan singh की मुलाकात हुई है nitish kumar से, दोनों के बीच में क्या चर्चाएं हुई है, क्या राजनीतिक बात हुई है, इसके बारे में कोई अभी तक आधिकारिक जानकारी नहीं है। लेकिन कहते हैं ना, तस्वीरें बयां करने के लिए सब कुछ काफ़ी होती है। ये तस्वीर जो निकल कर आई है उसके मुताबिक harivansh narayan singh और nitish kumar की मुलाकात हुई है। तो कहते हैं ना कि एक तस्वीर ही राजनीतिक हो या फिर गैर राजनीतिक, सब कुछ बयां करने के लिए काफ़ी होता है। तो जो तस्वीर है nitish kumar harivansh narayan singh के बीच की मुलाकात, वो सब कुछ समझ सकते हैं राजनीतिक रूप से, या फिर आप उसको ये आगामी nitish kumar का राजनीतिक कदम क्या होने वाला है, इन तमाम बातों को लेकर आप समझ सकते हैं कि नरेंद्र मोदी या फिर अमित शाह के बीच में लगातार कड़ी का, मीडिएटर का जो भूमिका निभाने वाला जो जदयू में शख्स था वो harivansh narayan singh अभी मौजूद है और ये फिर मुलाकात हुई है। तो आप समझ लीजिए कि डायरेक्ट बातचीत करने के लिए, यानी कि नरेंद्र मोदी और अमित शाह के बीच में क्या बातें हो सकती है, nitish kumar से क्या समझौता की बात हो सकती है, वो harivansh narayan singh ही वो शख्स हैं जो अभी मौजूद हैं, क्योंकि Rajya Sabha में उपसभापति के नेता हैं nitish kumar ने अभी तक उन पर कोई कार्रवाई या एक्शन नहीं लिया। अगर इससे पहले की बात करें तो नाम चाहे शरद यादव की हो या फिर आरसीपी सिंह के नाम हो, जिन्होंने भी nitish kumar से राजनीतिक व्यवस्था यानी पार्टी में रहते हुए राजनीतिक रूप से nitish kumar को बातों को मानने से इनकार किया, उनकी हालत क्या हुई राजनीतिक रूप से आप देखते रहें, समझते रहें। लेकिन harivansh narayan singh अभी भी Rajya Sabha में उप नेता बने हुए हैं और ये nitish kumar से मुलाकात, तो आप समझ सकते हैं बिहार की राजनीति में खास करके nitish kumar के राजनीतिक भविष्य या कहें कि अगला राजनीतिक कदम क्या होगा, इसको लेकर कई कयासों के बीच में ये मुलाकात शायद फिर से बिहार की राजनीति में भूचाल लाने के लिए काफ़ी हो सकता है, या कहें कि nitish kumar के दिमाग में कुछ न कुछ बातें जरूर चल रही है, जो शायद 2024 से पहले फिर एक बार देखने को मिल जाए तो कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। तो आप फिलहाल harivansh narayan singh और nitish kumar की मुलाकात के बारे में क्या राय रखते हैं? क्या nitish kumar फिर से एक बार पाला बदलने वाले हैं? क्या वो फिर से एक बार महागठबंधन का साथ छोड़ देंगे? इन तमाम सवालों को लेकर जवाब आप अपने कमेंट के रूप में हमें जरूर पहुंचाइए। दूसरी खबर के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।